लूं क्या रहे टमाटर में साव आई प्रक रहिए पहले ठेमाटर पहले असे मंचा आये करते थे आज अई पर्णा दिए लुट रहना दिये यह पड़ाना दिय तोन्हों ला ले दोन्हों मेंचावाद फरक्षेस एक भाष्ण देखा अपको यह बैसं फरक्षेस घ्रेक्ष जो इसमें है इसका मतलब भी है जो देशी टमाटर हमारा पुराना वाइक अचिलका होता था काट से तुत्रा पाणी निकलता था का आतमे आता पुरा आध गर जाता मेरा और इसमें गुद्दा है और उसमें बीज हो एक तोड़े हैं इसमें बीच का दिखा रहे हो आप कहरे उसमें नुक्सान क्या है खाने से क्या नुक्सान होगा खाने से नुक्सान थोड़ी न होता है है अधि यह प्रोड़ेक्ट मारा नहीं है यह और जो देशी टमाड़ रहता उसके तो बहुत सारे फायदे नुपसान इसके तने हैं कि एक तो पहले तो ये बांज बीज है इसके अंडर जो बीज बनता है या आगे बीज बीज से बीज नहीं बनेंगा तो प्रकृती ने आपके स्रीड को जो बणाया चीज खाओगे जो अंक प्रवाइब देश्टी बीज नियुक्त निर्बर रहेगा वाइजा आप कहलें टोमाटर नपुनसक बनाएगा आपके बारे नपुनसक चीज खाओ गे तो पुनसक बनाएगा समझाओ थोड़ा समझाना क्या है बीज आड़ी चीज खाओगे तो आपके बीज पैदा करेगी और यह बीज नहीं होगा चीज के अंदर जो बीज अंकुरित नहीं हो सकता सिर्फ ड्रम में आड़ा बीज नहीं यह दिखने के लिए लेकिन यह बीज अंकुरित नहीं होता फिर फाइदा क्या का करें यह आपके अंदर सीशती आपके शरीयर में जाके आपको भी जो है आपका अंदर से खतम कर देगा बूस्तर इन टमाटियों के अंदर जो है ऑ्केमिकल दलते हैं समझते हैं आप बात को जो पेस्टिसाइडने और चेभिकल व at डलते हैं वह आपको नुक्सान करते क टेमाटर के अंदर आज कितने ज़्यादा केमिकल डलते हैं, आप खुद देखिए इस चीज को, रिसर्च कीजिए थोड़ा सा पढ़िए इसके बारे में, ठीक है, थैंक यू सर,